तो चैट जीपीटी के बारे में बात करते हैं आपको सुभी को बता होगा कि चैट जीपीटी भाई एक एलगूरिथम है एक गूगल का कमपैटिटर है जिसमें क्या होता है कि आपने सिरफ और सिरफ एक क्वेस्टन लिखने है और वो आपको आंसर देता है अब चैट जीपीटी को यूज करना वो कहते हैं आज कल एक मिसाल बड़ी मशूर हुई पड़ी है कि चैट जीपीटी पर लिखो सब कुछ आड़ेगा चैट जीपीटी एक मिशीन है को इंसान नहीं है वो सारा इतने इंटेलिजेंट होगे बैठा हुए है इवन नियूटन क को उसके फिल्ड ये लावा बहुत चीज़ें नहीं पता थी तो हाउज इट पॉसिबल के इनसानों ने जिन्हों ने ये मॉडल को ट्रेन किया क्या ये हर एक चीज़ का प्रॉपर नॉलिज रखता है या सिरफ बेसिक बेसिक उपर उपर से नॉलिज रखता है चलें टेस् लिखते हैं और फिर इस पर काम करते हैं किस तरीके से चैट जीपिटी जीपटी जो है हमारे डेटा साइंस के फीड़ के अंदर और खास तोर पे रिसेर्च राइट अप के अंदर हम कैसे इसे यूज कर सकते हैं और सबसे पहली बात यह है कि चैट GPT को यूज करने के लिए आपको सवाल बनाने आने चाहिए, ठीक है, मैं एक एक एक्जेंपल आपको यहां पे दिखाता हूँ, सिंपली हम इसका इंट्रफेस कुछ इस तरीके से मैंने रिसर्च वर्जिन इसका वो एक्टिवेट किया हुए, क्योंकि मेरा में काम रिसर्चर का है, तो फ्री रिसर्च प्रिवीव है मेरे पास, और मैंने स्टार्ड में इसको बताया था कि मैं रिसर्च के तिलिये यूज करूंगा एक्जेम्पल जिसने दी हुई है हम डिरेक्टली जाते हैं कि किस तरीके से आपने इस पर क्वेस्टन पूछने है ठीक है पहला स्वाल मैं पूछता हूँ ठीक है समझ रहे हैं बात कि ये कर लें वो कर लें और आपने एक चीज नोट करनी है कि इसने आंसर आपको देते देते साथ में कुछ लिंक्स रखने है और इसका स्टाइल ये है कि आपको समझाते समझाते मंदर जायल करके एक, दो, तीन, चार, पांच कर देता है इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी आपने किसी को चीज समझानी है तो पूरा फुल फ्लेज उस पॉइंट को समझ के आगे फिंगर टिप्स पे समझाए ठीक है पहली ये, दूसरी ये, तीसरी ये, चौती ये, पांच वी ये तो ये वही रूल को अपना रहा है और इन्हों ने जो रूल्स ली है वो बिसिकली इंग्लिश लिट्रेचर से ली है ठीक है तो इंग्लिश लिट्रेचर से रूल्स लेके तो इस तरीके से इसने आपको बगायदा टाइटल्स और डिफरेंट किसम के चैनल्स और डिफरेंट किसम की चीजें जो है वो बतानी स्टार्ट कर देने विद रिसोर्स पहले ब्राइलर आंसर था अब क्या दिया उसने विद रिसोर्स दे दिया और इसमें से कुछ चीज़ें औरीजिनल होती हैं कुछ नहीं होती है यह बात याद रखिएगा मतलब यह इसने भी algorithm वी run किया है ना कुन सा confirm किया है और usually यह होता है कि यह Google कुछ algorithm के experts के बारे में अगर आप देखें के जैड जीपिटी कैसे काम करता है उन्हों यह बताया कि मशूरे जमाना सर्च इंजन को यूज़ करके टॉप टैन रिजल्ट्स को एनलाइज करके आपको बता रहा होता है ठीक है गूगल हो गया या दूसरे बिंग वगरा हो गया चलें आगे चलते हैं अभी अगर मैं इसको कहूं के टीच्च मी मैं सेम क्वेस्टन को टीच्मी आउटो कोड ौन पाइथोन विद लिंक्स विद इग्जेंपलस इन पाइथोन करना था वह मेरे से ग्रामडेकल में स्टेक होई है चेक करें अब क्या रहा है सिरफ मैंने विद इग्जैंपल की है साथ समझगे तो अक्सर उकात इस चीज़ को यूज करने के लिए आपको कुछ कीवर्ड यूज करने पड़ते हैं एक्जेंपल जब भी आप लिखेंगे आपको प्रॉपर बना के दिखाएगा ठीक हो गया अब आज के दोर में ना स्कॉलर्शिप लेना कोई मुश्किल काम नहीं है नहीं देख लेना भी दो मिन्ट में आपको एक अप्लिकेशन प्रॉपर करके दिखाने वाला लेकिन यह एक्झग आपने करने की से उसको सेट करने ठीक है अब इसने रन करी जाना accept intéress एक टाइम आएगा यह स्रॉप हो जाएगा ठीक है को यह आप new chat करके भी इसको स्रॉप भूव बंद कर वा सकते हैं इसका इसका इस अप तो यूउ मैं यहां पर कहता हूँ के हाउ नहीं राइट एन राइट ए मोटिवेशन लैटर और मैं एप्लिकेशन इन मास्टर्स यह इसको कर देता हूँ एट मोट्स ठीक है लेट सी क्या करता है मुझे नहीं बता क्या आल है सिरफ कॉपी करना है भाई कहां पर गया वो ग्रैमेटिकल मिस्टेक ना कोई मसला ना मसायल और तू दी पॉइंट दुनिया के सारे मोटिवेशन लेटर एनलाइज करने के बाद आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है जो यह कहते है ना अपना मोटिवेशन लेटर भेई दो मैं कहता हूँ हो नहीं इतना चाहिए मोटिवेशन लेटर चेंजिंग खुद कर लो अच्छा नहीं पसंद आया नहां साही यह लोग पकड़ो खला फिक हो गया तो पांच-छे मोटिवेशन लेटर उठाया के आप बना सकते हैं मोटिवेशन लेटर एप्लिकेशन आगी चलो अगला देखते हैं हाओ ना यहां पे गाना राइट एमेल पर प्ह.ड पोजिशन इं सियो के इं गर्मी तो पेसर दोट प्रॉपर इमेल का फॉर्मेट आपके सामने आ रहा है ठीक है और इजारी बात है आपकी डिग्री का उसे नहीं पता अगर आप डिग्री बता देंगे और सारा कुछ बता देंगे तो वो भी अच्छा सेट कर देगा ठीक हो गया अब आपको एक और चीज़ बताता हूँ आप में से अकसर लोग अपना रिसर्च पेपर लिखते हैं लिखते हैं ना चलें आपको एक मिसाल देता हूँ मैं यहां पर सिंपल सी मिसाल just give me one second हमारा एक टाइटल है जो आने वाला रिसर्च पेपर है उसी का उसके टाइटल को मैं यहां पर लिखता हूँ और आप देखिएगा कि वो टाइटल को दगड़ मगड़ करके किस तरीके से एक अच्छ an attractive manuscript title on जो मैंने title लिखा है ना उससे different है ठीक है ने यहां पर लिके था and उसने एक दिया five attractive manuscript titles on, let's see एक इस intense के के वरजिन्स खुदा के बंदो अगर पेपर लिखना चाहते हो ना हो जो शुरू संटेंस उठाओ यहां पर लिखते हो अब अगली बात अगली बात आपको बताता हूं यहां भी यह करना नहीं चाहिए लेकिन आपको मैं एक एक्जैंपल देता हूं डिफरेंट किसम की वाइनर एन इफेक्टिव एप्स्ट्रेक्ट बाइ यूजिंग डिस इन्फोर्मेशन पूरा अप्स्ट्रेक्ट मैंने कॉपी करके पेस्ट कर दिया उसमें अपने टाइटल का अपने पेपर का लैट सी क्या होता है मुझे नहीं पता बट भी विल सी इसने उसको पढ़ना है और ऐसा कमाल का आपको लिखके देना है ना अब्स्ट्रेक्ट के आप सोच भी नहीं सकते अब लोग कहेंगे कि यह मिस्यूज आ टेक्नॉलोजी का थे हैं सिटो होते ओनलाइन फ्रीज हमें हमें हमारे पास तो टूल है हम तो आगे भूके हैं इन चीज़ों के अब इस एबस्ट्रेक्ट को पढ़ लें और पिछले वाला जो लिख है वो पढ़ लें जमीन असमान का फरक ना कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक स्टोरी लाइन और जो साइंटिफिक राइटिंग के रूल्स हैं वो सारे के सारे इसमें अप्लाई हो रहे हैं टॉपिक्स एंटेंस हो फिर उसकी बॉड़ी हो फिर उसके अंदर बॉड़ी के साथ दलीले हो और दलील लेर्निंग प्रॉजेक्स तो बिल्ट माइ पॉर्ट फोलियो विद गिट हब लिंक्स तो आप यह दस पॉर्ट फोलियो के लिए सिरफ उठाएं गुमाएं अप्लोड कर दें लेकिन इनको जरूर बताएं के कैसे करने हैं समझाई बात की मालब ठीक है आप लोगों को ट्वीट्स भी मिलते होंगे और आपकी एकसाइट्मेंट नहीं होगी लेकिन अगर आप इसको अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे फिर पता चलेगा आप मैंसे काफी लोग जो हैं वो एक चीज के पीछे परिशान होते हैं के यार हमने मोटिवेशन लेटर का ऐसा लिखने हैं स्कॉलर्शिप के लिए मैंने वो भी बताया आपको आप मेंसे लोग परिशान होते हैं सीवी कैसे बनानी होते हैं ना परिशान के सीवी कैसे बनी जाए हमारी चलें आपको एक साइंस with examples teach me how to make top CV in data science with examples ये आपको पहले बता रहे है कि क्या CV होती है क्या नहीं होती है उने कौन कौन सी चीज़ें एड करनी है इसकी दो जरूरे दी नहीं है खास तोर पे skills बाला पार्ट वहां पे उन्होंने क्या लिखा होता है बला सुरा कुछ उठा के मुझे python भी आती है metal लिप भी आती है, टैबलियू भी आता है ये भी आता है, super human बने होते है तो वो नहीं हमने करना तो इसने सिर्फ content बताना है क्योंकि ये एक text based है इसने design करके नहीं देनी अगर आपने भूलेना है तो आप tools लेक सकते हैं कि top 10 tools कौन से है और जितनी concise CV ये बता रहा है इसका मतलब ये है कि इसने top CVs को analyze करके यहां पे लेकिया है, ठीक है skills ऐसे बताई जाती है data science की अगर आप से कोई पूछे के कैसे करना है, ठीक है फिर publications हैं तो उनको बता दें talks कहीं पर दी हैं, वो बता दें, courses बगर है कि हैं वो बता दें, तो ये एक ingredient है based on the CVs अब आपको ये भी एक और चीज मैं बताता हूँ आपने एक ट्वीटर पे रिजवन एक पोस्ट करनी है मैंने पहले भी बताया था data science के बारे में अपनी वर्थ बनानी न कुछ ना करो दो रूल्स अपना लो कौन से top seven, आपने ये three use करना है, five use करना है, seven दस, बांच नहीं, top seven books to learn data science for beginners with pdf links क्या हाल है आपकी अपनी नहीं है ये pdf github, जिसकी ये उठा के पेस्ट कर दो सिरफ बनाओ post twitter की और आप hit हो जाओगे इसी को उठा के आप facebook पे करते रहो लोगों को नहीं, लोग chat GPT को कुछ और समझ रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि ये बातें करता है हमारे साथ, आपने एकसर लोगो को कहते सुना होगा कि ये तो बातें करता है आप इसे बूलो teach me this, teach me that, तो ये आपको proper information देता है, बड़ी refine करके, few examples, many resource others available, अब जो लोग ये पूछते हैं कि भई, book कौन सी और कहां से लें हम, machine learning की data science की, मैं इसे copy करता ह यहां पर मैं data science की बजाए लिखे देता हूँ, deep learning, ठीक है, साथ में जब तक आप PDF लिंक्स नहीं लिखेंगे, आपको PDF copy नहीं मिलने, सिर्फ नाम आ जाने है, सही हो गया, अक्सर अकात आपको वजारी बात है, वो free वाली नहीं मिलती है, आपको उसके buy करने बढ़ती है, तो इस अब टू यू, आप साथ में github link लिख दें, तो github का link मिल जाता है, जितनी भी online books है, उनकी github पे copy ज़रूर मिल पड़ी होती है, ज्यादा तर, एक question लोग पूछने हैं कि plagiarism होता है कि नहीं, according to chat GPT, इनका content original है, किसी का copy नहीं करते हैं, otherwise ये चली नहीं पाएंगे, so, plagiarism के chances come है, try कर लो, अगर है, तो remove कर लो, लेकिन sentence structure तो बदल गी है, so it's up to you, okay, then, कोई और चीज आप इसमें पूछना चाहें, it's up to you, लेकिन मैं इस पर पूरी series बनाऊंगा, तो ज्यादा चीज़ें आ रहेंगे, अभी तो बस हम ही, randomly इस पर हमने start कर लिया, then if you have any question,